नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। देखिए आज हम डिस्कस करेंगे 21 अप्रैल का The Hindu newspaper और पीआईबी का इंपॉर्टेंट Current Affairs. देखिए सबसे पहले बता दूं, हमारा पूरे महीने का Current Affairs सिर्फ सात पेज का पीडीएफ होता है और फ्री में ये पीडीएफ आपको हमारे Telegram channel link नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा या आप सर्च करते हैं कर सकते हैं, डेली The Hindu notes पे अवेलेबल होगा। मार्च और अप्रैल का रिमेनिंग Current Affairs जल्द से जल्द आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो लीजिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे आईआरडीआई के बारे में। तो देखिए ये क्या है, insurance regulatory and development authority of India है बिल्कुल। और इन्होंने कहा है कि भाई अब अगर आप हेल्थ इंश्योरेंस खरीदेंगे, हेल्थ इंश्योरेंस करवाएंगे तो एज का बार नहीं रहेगा, हटा दिया गया इनके द्वारा एज बार। जैसे पहले होता था ना कि पैंसठ साल रहेगी या इससे ऊपर के लोगों को हेल्थ इंश्योरेंस इनका नहीं होगा, क्योंकि भाई इनके बाद पता नहीं है कब निकल ले, है ना, तो इसी वजह से। लेकिन अब ये हटा दिया गया है, तो आपको बिल्कुल पता होना चाहिए ऑर्गेनाइजेशन क्या कुछ है। तो देखिए ये एक ऑटोनोमस और स्टैट्यूटरी बॉडी है। स्टैट्यूटरी का मतलब कोई भी बॉडी जिसको एक्ट से पार्लियामेंट में एक्ट पास करके बनाया जाए तो उसे स्टैट्यूटरी कहा जाता है। तो ये एक ऑटोनोमस और स्टैट्यूटरी बॉडी है, एस्टैब्लिश किया जाता है insurance regulatory and development act 1999 के तहत। और नोडल मंत्रालय के बारे में बात करें तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है, हेड ऑफिस हैदराबाद में है और इनका मेनली काम है रेगुलेट करना इंश्योरेंस सेक्टर को प्यारे भारत में। और 10 मेंबर की ये बॉडी है, बिल्कुल अपॉइंट किए जाते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भारत सरकार के द्वारा। नेक्स्ट हम बात करेंगे एक्सरसाइज पूर्वी लहर के बारे में। देखिए जैसा नाम है पूर्वी लहर, मतलब देखिए इंडियन नेवी की ये एक्सरसाइज है और ये पूर्वी जो एरिया है जिसको ईस्ट कोस्ट कहेंगे वहां पे ये होती है। नेक्स्ट हम गाइज यहां बात करेंगे ऑलिव रिडली टर्टल के बारे में। देखिए ये मोस्ट स्मॉलेस्ट और most abundant of all sea turtles प्यारे भारत में बिल्कुल ये पाए जाते हैं। वर्ल्ड लेवल की बात करें तो सबसे स्मॉलेस्ट हैं, मोस्ट अबंडेंट सी टर्टल है वर्ल्ड में और प्यारे भारत में आपको देखने को मिलेंगे। और सबसे ज़्यादा कहाँ देखने को मिलेंगे भारत में, ओडिशा का गहीरमाथा मरीन सेंचुरी वहाँ पे देखने को मिलेगा। ठीक है, जब ये नेस्टिंग करने आते हैं तो काफ़ी सुंदर दृश्य देखने को मिलता है वहाँ पे। ठीक है, और मेनली ये पाए जाते हैं warm water of Pacific, Atlantic और इंडियन ओशन में। अगर इनमें अडल्ट के बारे में बात करें तो उनकी लेंथ होती है बासठ, सिक्सटी टू से सत्तर सेंटीमीटर के बीच और इनका वजन होता है पैंतीस से पैंतालीस किलोग्राम। ठीक है, इनमें वजन देखने को मिलता है। ये बिल्कुल ओमनीवोरस हैं, इसका मतलब होता है ये प्लांट और एनिमल दोनों के ऊपर डिपेंड रहते हैं। आयुषियन स्टेटस की बात करें, वल्नरेबल कैटेगराइज किया गया है इनको और वर्ल्ड और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के तहत शेड्यूल फर्स्ट में रख के, साइट्स अपेंडिक्स फर्स्ट में रख के इनको कंजर्वेशन मतलब अच्छा प्रोटेक्शन दिया गया है। ठीक है गाइस, तो बेसिक इंफॉर्मेशन पता होना चाहिए। नेक्स्ट हम बात करेंगे ग्लाइसेमिक इंडेक्स ऑफ डाइट्स के बारे में। तो देखिए ये इंडेक्स सबसे पहले किस चीज़ से संबंधित है ये भी आपको पता होना चाहिए। और ये जो कंसेप्ट है ना, ग्लाइसेमिक इंडेक्स का जो कंसेप्ट है, ये पहली बार कौन प्रपोज करता है? तो ये जो प्रोफेसर हैं डेविड जेनकिंस, इनका नाम याद रख लेना, पूछ लेते हैं कई बार, ठीक है। और बिल्कुल अगर देखिए हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स फूड हैं तो वो डाइजेस्ट हो जाते हैं बॉडी में क्विकली, जल्दी से। एग्जाम्पल के तौर पे बात करें वाइट ब्रेड हुआ, पोटेटोज, वाइट राइस। अगर हम लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स फूड्स के बारे में बात करें तो जैसे कि हमारे फ्रूट्स और वेजिटेबल्स उसमें आते हैं, ठीक है गाइस। और हमारी जो दाल आती हैं वो भी आती हैं दालें, ठीक है। हमास के जो चीफ हैं हमास के, वो उसका नाम याद रख लेना, काफ़ी चर्चा में है, ये भी बने रहते हैं, इस्माइल हाने, ठीक है, जो भी इनका नाम है। अब हम बात करेंगे प्लेस इन न्यूज़ के बारे में। तो देखिए प्लेस इन न्यूज़ की बात करें, साहिल रीजन चर्चा में है और नाइजर चर्चा में है, ठीक है। तो अब देखिए इनके बारे में अगर हम बात करें तो नाइजर है, बिल्कुल साहिल रीजन का पार्ट है नाइजर, और ये चर्चा में इसी वजह से आता है क्योंकि देखिए अमेरिका जो है अपने जो ट्रूप्स हैं यहाँ से हटा लेता है, विड्रॉ करता है, इसी वजह से चर्चा में आया। तो मैप में लोकेशन देख लेना, इधर आपका पड़ेगा अटलांटिक ओशियन, ठीक है। तो देखिए साहिल रीजन के बारे में बात करें तो देखिए अफ्रीका का ये जो रीजन है ये साहिल रीजन में आता है। यहाँ से लेके और यहाँ बॉर्डर बाउंड्री देखने को मिलेगी आपको रेड सी तक, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे बड़ा वाला जो मैप है यहाँ पे अच्छे से आइडेंटिफाई कर पाएंगे आप साहिल रीजन ऑफ अफ्रीका को, ठीक है। कौन कौन से देश आते हैं यहाँ पे देखने को आपको मिलेंगे, माली है, नाइजर है, चाड, सूडान, नाइजीरिया, या आपको बुर्किना फासो देखने को मिलेगा और यहाँ पे आपको सेनेगल देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये बिल्कुल है साहिल रीजन का हिस्सा, ये वाले जो देश हैं इस रीजन को कहा जाता है। बड़े वाले मैप में लोकेशन देख लेना। और ये आपका प्यारा रेड सी है, ठीक है गाइज। इसी के साथ देखिए अगर आपका कोई सजेशन, कोई सुझाव है, नो डाउट आप मुझे कमेंट या मेल कर सकते हैं। मिलेंगे नए दिन के साथ, तब तक के लिए हैव ए ऑसम डे।